लेटेस्ट न्यूस के लिए सब्सक्राइब करें और न्यूस अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें चतिस गड़ के मुख्यमंत्री विश्नु देव साय ने एक राष्ट्र एक चुनाव के फैसले का स्वागत किया है उन्होंने कहा कि इस निर्ने से देश का लोक तंत्रिक ढाचा और भी मजबूत होगा यह कदम न केवल चुनावी सुधार की दिशा में है बलकि एक महान लोक तंत्र की स्थापना का भी हिस्सा है मैं केंद्र सरकार द्वारा लिये गए एक देश एक चुनाव के इस एतिहासिक निर्ने का फिरदेश से स्वागत करता हूँ यह सबस्वी प्रहा मज़िद स्री नरेंद मोदी जी के दूर दर्शी नित्र की में लिया गया निर्ने देश के लोक तंत्रिक भांचे को और अधीक मद्बूत करेगा यह सिर्पे के चुनावी सुधार नहीं है बलकि भारत को महान लोक तंत्र बनाने के दिशा में भी एक निर्नायक कदम होगा मोदी जी की सरकार ने पूरो राश्पती स्री रामनात कोभी मुझी की अध्यक्षा में बनी समीति के सिफारिसों का पालन करते हुए यह निर्ने लिया है और एक देश एक चुनाओ इस निर्ने से देश को बहुत लाब होगा इसके नहीं होने से साल भर कहीं न कहीं चुनाओ होते रहता था जिससे समय की भी बरबादी होती थी पैसे की भी बरबादी होती थी और आचार सहीता अगरा लगे रहता था तो विकास काम भी अरुद होता था लेकिन अब एक देश एक चुनाव इलागू हो जाने से निष्टिक रूप से देश को बड़ा लाब होगा इसमें समय का भी बच्चत होगा अर्थिक रूप से भी लाब होगा और विकास भी लगातार चलेगा मैं पुना इस एतिहासिक नियमने के लिए हमारे देश के सुष्वी प्रधानमान की जी का बहुत बहुत अभी निन करें अच्छा आप इसका स्वागत करवें हो फोर मोर न्यूज अपडेट्स दू सब्सक्राइब लाइक शेर और कमेंड ट्लिपर 28